जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rozavel F Tablet दो लिपिड वसा कम करने वाली दवाओं से मिलकर बना है। इसका उपयोग रक्त में कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स के रूप में जाने वाले लिपिड के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है, जब जीवन शैली में परिवर्तन जैसे कम वसा वाले आहार अपने आप विफल हो जाते हैं। यह दवा हृदय रोग के जोखिम को कम करने में मदद करती है। Rozavel F Tablet को भोजन के साथ या खाली पेट लिया जा सकता है। आप इसे दिन में किसी भी समय ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि इसे हर दिन एक ही समय पर लें। इससे आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। आपका डॉक्टर आपके लिपिड स्तर और इस दवा के प्रति आपकी प्रतिक्रिया के आधार पर सही खुराक लिखेगा। उच्च कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन आपकी दवा को रोकना आपके लिपिड स्तर को बढ़ा सकता है, जिससे आपकी स्थिति खराब हो सकती है और हृदय रोग और स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है। अपने कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड के स्तर, लिपिड प्रोफाइल की नियमित जांच करवाना महत्वपूर्ण है। यह दवा एक उपचार कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा है, जिसमें स्वस्थ कम वसा वाला आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान बंद करना, शराब का सेवन कम करना और वजन कम करना शामिल होना चाहिए। आप इस दवा को लेते समय सामान्य रूप से खा सकते हैं, लेकिन उन खाद्य पदार्थों से बचने की कोशिश करें जिनमें वसा अधिक हो। मतली, पेट दर्द, कब्ज, सिरदर्द, पेट फूलना, अत्यधिक गैस और मांसपेशियों में दर्द इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और थोड़े समय के बाद गायब हो जाते हैं। अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि वे बने रहते हैं या यदि आप अपनी आंखों का कोई पीलापन, असामान्य रक्तस्राव या चोट या बार बार गंभीर या अस्पष्टीकृत मांसपेशियों में दर्द देखते हैं। आपको इस दवा को लेते समय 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 पर अपने लीवर फंक्शन की जांच कराने की सलाह दी जा सकती है। इस दवा का उपयोग लीवर की बीमारी जैसे लिवर फंक्शन के लिए असामान्य रक्त परीक्षण, आंखों का लगातार पीलापन आदि जैसी स्थितियों में नहीं किया जाना चाहिए। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किडनी से संबंधित कोई समस्या है या यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। मधुमेह के रोगियों को यह दवा लेते समय अपने रक्त शर्करा के स्तर की निगरानी करनी चाहिए, क्योंकि इससे रक्त शर्करा के स्तर में वृद्धि हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।